हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. मैं हूँ उषा एंड मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। कैसे हैं आप सभी लोग दोस्तों? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ दोस्तों। तो दोस्तों आज का वीडियो एकदम बहुत ही मज़ेदार है। मैं अपना खुद का एक्सपीरियंस है इसमें शेयर करने वाली हूँ कि मुझे अपनी प्रेगनेंसी में लड़का कंसीव हुआ था तो थ्रू आउट प्रेगनेंसी में ऐसे कौन सा अंग थे जो मुझे लगातार दर्द करते थे, है ना। तो इन्हीं किसी तीन दर्द के बारे में आज हम वीडियो में जिक्र करने वाले हैं दोस्तों। साथ ही में मेरे कुछ सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने भी मुझे शेयर किया है अपना एक्सपीरियंस कि उनको भी baby boy हुआ है हाल ही में और उनके कौन से ऐसे अंग थे वो ज़्यादा दर्द करते थे प्रेगनेंसी में। ठीक है दोस्तों, तो इनके जो साइंटिफिक रीज़न है, फैक्ट जो भी है, हमारी बड़ी बुजुर्ग महिलाएं जो भी कहती हैं वो सभी बातें हम इसमें ज़रूर करेंगे। तो आप वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिए दोस्तों। ठीक है, तो चलो वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों आपको मालूम है कि जैसे कोई महिला प्रेग्नेंट होती है, कंसीव कर लेती है, तो उनके दिमाग में काफ़ी सारे क्वेश्चन चल रहे होते हैं कि उसको क्या होगा, लड़का होगा कि लड़की होगी, उनको क्या होगा आठवें नौवें महीने में अगर वो चल रही है उनकी प्रेगनेंसी, तो उनको लगता है कि मैं किसकी शॉपिंग करूँ, एक लड़के की करूँ या फिर एक लड़की की करूँ, है ना। उसके लिए कोई अलग से कमरा बनाना है तो किसके टाइप के कमरे की डेकोरेशन कैसे करूँ, लड़के की करूँ या फिर लड़की की डेकोरेशन करूँ, है ना। काफ़ी सारे क्वेश्चन होते हैं। वैसे उनका ऐसा कोई उद्देश्य नहीं होता है कि लड़का लड़की में भेदभाव करें। हालांकि हमारे वीडियो का या फिर मेरे चैनल का ऐसा कोई उद्देश्य नहीं है कि आप लड़का लड़की में कोई भेदभाव समझे, है ना। लिंग भेदभाव बिल्कुल नहीं सिखाता है। लड़का लड़की हमारे लिए दोनों के लिए एक समान ही है। माँ बाप के लिए तो वैसे भी दोनों एक ही होते हैं, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो। ये भगवान की देन होती है, हमको पूरे दिल से स्वीकार करना चाहिए। तो आप लोगों को मालूम है वैसे भी हमारे इंडिया में तो लिंग परीक्षण करवाना एक कानूनी अपराधी है, तो हमें इन चीज़ों में नहीं पड़ना चाहिए, पूरे दिल से स्वीकार करना चाहिए जो लड़का है लड़की है दोनों को। ठीक है दोस्तों, तो चलो इसके साथ ही हम वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पर नहीं आए हैं, पहली बार विजिट किया है, तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में बने बेल आइकन को हिट कर दीजिए और ऑल पर प्रेस कर दीजिए, ताकि मेरी हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे दोस्तों। हाँ प्लीज़ आप अपना सपोर्ट दिखाइए चैनल में या फिर वीडियो में आपको कोई भी ऐसा लग रहा है कि सजेशन देने जैसा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए, उससे मुझे बहुत ही मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। हाँ, और विदाउट देरी किए हुए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। चलो दोस्तों वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों क्या होता है कि सबसे पहला जो हमारी बड़ी बुजुर्ग महिला है ना, वो बोलती हैं कि अगर आपको थ्रू आउट प्रेगनेंसी में अगर सिर में दर्द रहे दर्द रह रहा है ना, आपको पहले महीने से लेकर नौवें महीने तक आपको सिर में हल्का हल्का दर्द अगर बना रह रहा है तो आपको माना जाता है कि एक लड़का होने वाला है दोस्तों, है ना। और वहाँ उसके विपरीत अगर आपको सिर में दर्द नहीं हो रहा है बिल्कुल भी, अगर हो रहा है तो हल्का सा भी और थोड़ी देर में वो ठीक हो जाता है, ऐसा हो रहा है तो माना जाता है कि आपको एक लड़की होने वाली है। लेकिन क्या होता है दोस्तों कि बहुत ही ज़्यादा अगर आपको सिर में दर्द हो रहा है कि आप नहीं रह सकती है बिना दवाई के, ऐसा कुछ हो रहा है ना, तो आपको विदाउट डॉक्टर के परमिशन के कोई दवाई नहीं लेनी है। डायरेक्ट आपके जो भी गायनिक है उसको मिलकर उसका सजेशन से आगे बढ़ना है, है ना। आप बहुत ही ज़्यादा सिर दर्द कर रहा है तो आपको ऐसे बैठे नहीं रहना है कि चलो मुझको लड़का होने वाला है तो सिर दर्द तो होगा ही, है ना। तो वैसे हाथ पे हाथ धर के हमको नहीं बैठना है। तो इससे क्या होगा कि आपके कोई कभी-कभी आपकी बॉडी में जो पानी है उसकी कमी हो जाती है ना, तो उसकी वजह से भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स वो क्रिएट हो जाती हैं। तो आपको ये नहीं होने देना है, आपको थ्रू आउट प्रेगनेंसी में बहुत ही ज़्यादा पानी पीना है दोस्तों, है ना, ताकि आपका जो बॉडी है पूरा हाइड्रेट बना रहे, ठीक है। तो चलो दोस्तों, ये तो हो गया पहला सिम्टम जो भी है सिर में दर्द, ठीक है। अभी बात करते हैं दूसरे सिम्टम के बारे में। तो दूसरा सिम्टम ये है दोस्तों कि आपके कमर के निचले हिस्से में दर्द रहना, है ना। तो दोस्तों मुझे क्या हुआ था कि मुझे अपनी प्रेगनेंसी में तो आपको मालूम है सातवें आठवें नौवें महीने में तो सबके कमर में दर्द रहता ही है, क्योंकि क्या होता है कि उस टाइम आपका बच्चा है वो पूरा बन चुका होता है, आपका पेट का आकार भी बहुत ही बड़ा हो चुका होता है। तो क्या है कि पूरा वजन है वो आपके गर्भाशय पर पड़ता है ना, तो वो गर्भाशय का पूरा वेट है आपकी कमर पर पड़ता है, तो ताकि आपकी कमर है वो बहुत ही ज़्यादा दर्द करती रहती है। लेकिन उसके अगेंस्ट दोस्तों आपको पहले महीने से लेकर अगर छठवें महीने तक भी आपको कमर में मीठा मीठा दर्द बना रहता है ना दोस्तों, तो यह माना जाता है कि आपने एक baby boy को कंसीव किया है। दोस्तों मुझे भी अपनी प्रेगनेंसी में दोस्तों ऐसा हुआ था कि पहले महीने से लेकर छठवें महीने तक मीठा मीठा दर्द, हल्का हल्का दर्द बना रहता था। मैं सोकर उठती हूँ, कहीं पर भी बिना तकिया लगाए भी बैठती हूँ ना, ऐसा जो कुछ भी होता है ना, तो मुझे कमर में दर्द बना रहता है दोस्तों, है ना। तो ये तो हो गया दूसरा सिम्टम दोस्तों। अभी हम बात करते हैं तीसरे सिम्टम के बारे में। तो दोस्तों तीसरा सिम्टम है आपके पैरों की एड़ी में दर्द रहना। दोस्तों मुझे भी अपने प्रेगनेंसी के दौरान अपने पैरों की जो एड़ी रहती है ना, उसमें बहुत ही ज़्यादा दर्द रहता था। पहले से लेके नौवें महीने तक दोस्तों। क्या होता था कि जब भी कोई काम करने के लिए उठती थी, खाना बनाने के लिए उठती थी, तो क्या होता था मुझे पैरों की एड़ियों में दर्द होता था। झोंक लगाने के बाद मुझे थोड़ी देर बैठ जाना पड़ता था, तो ऐसा होता था और हल्का हल्का दर्द पूरे महीने बना रहता था। तो इससे क्या होता है दोस्तों कि हमारी जो बड़ी बुजुर्ग महिलाएं हैं कि ये सिम्टम को भी गर्भ में baby boy होने का माना जाता है। तो इसके सामने फैक्ट क्या है दोस्तों कि अगर आपकी बॉडी में थोड़ी भी कैल्शियम की कमी अगर हो जाती है ना, तो ऐसे दर्द आपको हो सकते हैं। तो इससे अच्छा है कि मैंने अपनी प्रेगनेंसी के दौरान मखाने खाए थे, है ना। मखाने क्या होता है कि मखाने में बहुत ही ज़्यादा कैल्शियम होता है, बहुत ही मात्रा में, तो आप वो खा सकती है, वो बहुत ही अच्छा होता है। उससे आपकी पूरी बॉडी में कैल्शियम की कमी थ्रू आउट प्रेगनेंसी में कभी नहीं होगी और वो भी बहुत अच्छे आते हैं, आपको खाने में भी अच्छे लगेंगे। उसको क्या करना है, आपको मुरमुरे के जैसे थोड़ा थोड़ा सा घी लगाकर उसको सेक लेना है ना, उसे आपको बाद में आप खा सकती हैं अपने हिसाब से।
तो दोस्तों ये जो तो सिम्टम मैंने बताया ना तीनों, जो आपके थ्रू आउट प्रेगनेंसी में अगर आपको ये तीन दर्द रहते हैं तीनों अंगों में, तो ये माना गया है कि आपको एक baby boy होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना जो पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर किया है ना, तो उसके सामने आप अपना प्रेगनेंसी में देख सकते हैं कि आपको क्या होगा, एक baby boy होगा कि बेबी गर्ल होगी, है ना। लेकिन क्या होता है दोस्तों कि ऐसा नहीं है कि मुझे जो प्रेगनेंसी में सिम्टम्स दिखे थे वो आपको भी दिखे, है ना, क्योंकि आपकी प्रेगनेंसी मेरी प्रेगनेंसी अलग है, दोनों के बॉडी सिम्टम्स अलग है, हार्मोनल चेंजेस हैं वो भी अलग अलग रहते हैं। तो क्या होता है कि हंड्रेड परसेंट कोई भी सिम्टम ठीक बैठे वैसा पॉसिबल नहीं है, लेकिन हाँ कुछ हद तक आप अंदाज़ा ज़रूर लगा सकती है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, I hope कि आप लोगों को वीडियो अच्छा ही लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी ये शेयर कीजिए और मैंने मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है दोस्तों। तो चलो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, अपने बच्चे का ख्याल रखिए, अपने प्रेगनेंसी को पूरी तरह से एंजॉय कीजिए, बिल्कुल स्ट्रेस ना लीजिए, ठीक है। चलो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much.